हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम corporate accounting का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट लेंगे, that is issue and forfeiture of share. तो कौन-कौन से टॉपिक मैं इस वीडियो में कवर करने वाली हूँ। सबसे पहला documents of the company, company के जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट बनाए जाते हैं वो कौन-कौन से हैं। Meaning of share capital, share capital का मतलब क्या है और शेयर कैपिटल कितनी तरह की हो सकती हैं। मैंने अपने लास्ट वीडियो में आपको कंपनी और का मीनिंग और इसकी टाइप बताई थी, होप आपको वो समझ में आ गई होंगी। तो हम, मैं दोबारा से एक बार आपको कंपनी का मीनिंग बताती हूँ कि कंपनी क्या होती है। Company is a body corporate और an incorporated business organisation registered under the companies act. कि कोई भी ऐसी बॉडी कॉरपोरेट या कोई भी ऐसी इनकॉर्पोरेटेड बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जिसका कंपनी एक्ट के अंडर रजिस्ट्रेशन हुआ है तो उसको हम कंपनी कह सकते हैं। जो कंपनी है वो limited, unlimited, private, public, limited by guarantee, company having share capital और एक कम्युनिटी इंटरेस्ट कंपनी हो सकती हैं। तो अलग-अलग तरह की कंपनीज हो सकती हैं। एक बनाई है, दूसरी कंपनी जो है लिमिटेड भी हो सकती हैं, अनलिमिटेड भी हो सकती हैं, प्राइवेट और पब्लिक कंपनी भी हो सकती हैं, गारंटी के थ्रू भी लिमिटेड हो सकती हैं और शेयर कैपिटल के थ्रू भी वो लिमिटेड हो सकती है। ये सब मैं आपको अपनी लास्ट वीडियो में बता चुकी हूँ जब हमने, अ, कंपनी की टाइप के बारे में पढ़ा था। तो कंपनी का कंपनीज एक्ट के अंडर रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। अब जब कंपनी की फॉर्मेशन होती है, ठीक है, तो उस कंडीशन में कौन-कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट हैं जिनको बनाया जाता है। तो कंपनीज में अगर हम पब्लिक और प्राइवेट कंपनी की बात करें, पब्लिक कंपनी में कम से कम सात लोग, सात या उससे ज़्यादा लोग मिलकर कंपनी को चला बना स्टार्ट कर सकते हैं। प्राइवेट कंपनी के अंदर मिनिमम टू पर्सन का होना ज़रूरी है कि दो लोग या उससे ज़्यादा जो लोग हैं वो किसी भी लॉफुल पर्पस के लिए कंपनी स्टार्ट ले सकते हैं। इसके लिए उनको अपने जो नेम होते हैं वो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के अंदर मेंशन करने ज़रूरी होते हैं, या जो भी कंपनी एक्ट के अंदर जो भी रिक्वायरमेंट होती हैं तो उनके अकॉर्डिंगली उनको वो सब फॉर्मेलिटीज़ को पूरा करना होता है। अगर हम, अगर हम क्या करना चाहते हैं, कोई भी ऐसी कंपनी इनकॉर्पोरेटेड कंपनी एस्टैब्लिश करना चाहते हैं, चाहे उसमें लायबिलिटी लिमिटेड है या नहीं है, तो कुछ डॉक्यूमेंट्स जो होते हैं वो हमें जॉइंट स्टॉक कंपनीज के रजिस्ट्रार को फाइल करने होते हैं। तो ऐसे कौन-कौन से मेन डॉक्यूमेंट हैं जो हमें, जो हमें फाइल करने होंगे। सबसे पहला मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, कि कोई भी ऐसी कंपनी, अ, का रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकता है जिसने मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन नहीं बनाया है। तो हम क्या कह सकते हैं कि कई बार हम इस डॉक्यूमेंट को कंपनी का लाइफ गिविंग डॉक्यूमेंट भी कहते हैं।
ये चार्टर ऑफ द कंपनी होता है जिसके अंदर कुछ फंडामेंटल कंडीशंस होती हैं जिसके ऊपर कंपनी का इनकॉर्पोरेशन हो रहा है। मतलब हम मेंशन करते हैं कि हमारे ऑब्जेक्टिव क्या है, लाइबिलिटी क्या, ये सब जो होता है कि लाइबिलिटी वगैरह क्या होगी, क्या हमारा ऑब्जेक्टिव है, हम क्यों इसको इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, तो वो सब कुछ मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के अंदर मेंशन होता है। इसके बाद आता है article of association. Article of association memorandum of association का ही एक सबॉर्डिनेट हम, हम इसको कहते हैं। कंपनी का जो हम मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन बनाते हैं तो इसके साथ साथ हमें आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन भी बनाना होता है। इसके ऊपर भी कम से कम सेवन लोगों के साइन होने ज़रूरी है अगर हम कंपनी का पब्लिक कंपनी बना रहे हैं, ठीक है। और अगर, अगर पब्लिक कंपनी नहीं बनाती हैं तो उस कंडीशन में क्या होगा, कंपनीज एक्ट की जो टेबल ए होती है, टेबल ए की जो शेड्यूल फर्स्ट है, तो उसके रूल्स यहाँ पर अप्लाई होते हैं, ठीक है। तो आर्टिकल को हम एक सबॉर्डिनेट डॉक्यूमेंट भी कह सकते हैं। आर्टिकल के अंदर क्या मेंशन किया जाता है, अ, इसके अंदर मेंशन किया जाएगा मेमोरेंडम में तो क्या मेंशन करते हैं कि what is to be done, हमने करना क्या है, ठीक है। ये हम एमओए के अंदर मेंशन करते हैं। अब जो हमने डिसाइड कर लिया कि हमने किन ऑब्जेक्टिव को अचीव करना है, तो आर्टिकल में डिसाइड किया जाता है, आर्टिकल के अंदर मेंशन किया जाता है कि उन ऑब्जेक्टिव को हम अचीव कैसे करेंगे, how. What की बात एमओए में होती है और एओए आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन की बात होती है कि हाउ, कि हम किस तरह से, how those objective will be achieved which are mention under MOA. M O A के अंडर जो भी हमने ऑब्जेक्टिव बताए हैं तो उन ऑब्जेक्टिव को हम कैसे अचीव करेंगे। तो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन हम बनाते हैं और इसको भी हमें, अ, फाइल करना होता है रजिस्ट्रार के पास। इसके अलावा statement of nominal capital, nominal capital की एक स्टेटमेंट बनाई जाती है। नॉमिनल कैपिटल हम, मैं आगे आपको बताऊंगी कि बेसिकली ये होती क्या है। कुछ ऐसी कंडीशंस होती हैं जिन कंडीशन में नॉमिनल कैपिटल की स्टेटमेंट को भी फाइल करना ज़रूरी होता है। लिस्ट ऑफ डायरेक्टर, कौन-कौन कंपनी का डायरेक्टर होगा, उनके नेम, उनके एड्रेसेस, उनका ऑक्यूपेशन, उनकी एज जो होती है, तो इसको भी हम फाइल करते हैं। अगर तो डायरेक्टर के नेम हमने मेमोरेंडम के अंदर मेंशन कर दिए हैं, उनको हम, उनको जो है, अगर लिस्ट ऑफ डायरेक्टर हम सबमिट नहीं करते हैं, अलग से नहीं बनाते हैं, तो जिनके नाम मेमोरेंडम के अंदर मेंशन होंगे तो उनको हम फर्स्ट डायरेक्टर कहते हैं। अगर डायरेक्टर के नेम नहीं है तो उस केस में हम उनसे एक रिटर्न, एक, एक वो ले लेते हैं, रिटर्न अंडरटेकिंग लेते हैं कि वो हमारी कंपनी के डायरेक्टर हैं और इसके बदले में उनको क्वालिफिकेशन शेयर लेना ज़रूरी होता है। Name and notice of address to the registered office. इसमें जो होता है कि कंपनी के रजिस्टर्ड ऑफिस का एड्रेस भी हमें फाइल करना होता है। अ स्टैट्यूटरी डिक्लेरेशन, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का जो एडवोकेट होगा, ठीक है, या जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है इंडिया का, जो भी कंपनी की फॉर्मेशन में एंगेज था, मतलब जिसने कंपनी को एस्टैब्लिश करने में सारी फॉर्मेलिटीज़ को पूरा करवाया है, जिसको हम आर्टिकल एज डायरेक्टर भी कह सकते हैं, ठीक है। आर्टिकल में हमने उसका नेम मेंशन करा हुआ है, एज डायरेक्टर हमने मेंशन करा है, मैनेजर या सेक्रेटरी के फॉर्म में हमने मेंशन करा है, तो उनको एक डिक्लेरेशन देना होता है कि हमने सारी फॉर्मेलिटीज़ को पूरा कर लिया है। तो ये स्टैट्यूटरी डिक्लेरेशन होता है। तो ये जो डिक्लेरेशन होता है इसको भी हमें रजिस्ट्रार के पास फाइल करना होता है। तो इन सारे डॉक्यूमेंट को रजिस्ट्रार के पास फाइल करने के बाद और नेसेसरी फ़ीस को पे करने के बाद अगर लगता है रजिस्ट्रार को कि वो सेटिस्फाइड है और हर चीज़ ऑर्डर में है, तो रजिस्ट्रार क्या करेगा, कंपनी को सर्टिफिकेट ऑफ कॉरपोरेशन का जो है वो इशू कर देता है, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। और ये जो सर्टिफिकेट होता है इनकॉर्पोरेशन का, ये कंपनी को एक लीगल पर्सन की एग्जिस्टेंस में ले आता है। इससे क्या होगा कि कंपनी को एक लीगल पर्सनैलिटी मिल जाती है, कॉरपोरेट एग्जिस्टेंस मिल जाता है और कंपनी का परपीचुअल सक्सेशन होता है। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक आता है that is meaning of share capital. Company जो होती है ये अपना पैसा कहाँ से इकट्ठा करेगी? जैसे सोल प्रोप्राइटर में तो ओनर खुद पैसा लगाता है, ठीक है, वो अपने रिलेटिव से कुछ बोरो कर सकता है या उसका अपना पैसा हो सकता है, तो वो उसको बिजनेस के अंदर वो इंट्रोड्यूस कर सकता है। पार्टनरशिप में पार्टनर कैपिटल लगाते हैं, जो मिलकर काम करते हैं, आपस में प्रॉफिट या लॉस को डिवाइड करते हैं। कंपनी के केस में क्या होता है, कंपनी में बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत बड़े लेवल पर कंपनी काम करती है, तो उस केस में कंपनी शेयर इशू करती है। शेयर इशू करके जो पैसा आता है वो कंपनी के शेयर कैपिटल के फॉर्म में होता है। तो शेयर कैपिटल बेसिकली क्या है? Share capital is owned capital. ये एक ओन्ड कैपिटल होती है कंपनी की। ये पैसा शेयर होल्डर का होता है। Since it is the money of share holder and share holder are the owner of the company. ये पैसा किसका है? शेयर होल्डर का है। और शेयर होल्डर कौन है कंपनी के? ओनर होते हैं। तो हम क्या कह सकते हैं कि जो शेयर कैपिटल है वो कंपनी की ओन्ड कैपिटल होती है, अपनी खुद की कैपिटल है। जो टोटल शेयर कैपिटल होती है वो छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइडेड होती है और हर पार्ट को हम क्या बोलते हैं, हर एक डिनोमिनेशन को हम क्या बोलते हैं, शेयर होता है। तो शेयर जो है ये स्मॉलेस्ट पार्ट होता है कैपिटल का किसी भी कंपनी की। तो कंपनी की कैपिटल का जो सबसे छोटा पार्ट होता है उसको हम शेयर बोलते हैं। Type of share capital, share capital को सेवन मेन टाइप में डिवाइड किया जा सकता है। सबसे पहली जो कैपिटल होती है वो है ऑथराइज्ड नॉमिनल या हम इसको रजिस्टर्ड कैपिटल कह सकते हैं। इसके बाद इशूड कैपिटल आती है, subscribed capital, called up capital, uncalled up capital, paid up capital और रिजर्व कैपिटल होती हैं। तो सबसे पहला जो कैपिटल है वो है ऑथराइज्ड या नॉमिनल या रजिस्टर्ड कैपिटल होती है। जब भी कंपनी का रजिस्ट्रेशन होता है तो कंपनी का मैंने बताया कि सबसे पहला जो डॉक्यूमेंट होता है, सबसे इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है वो है एमओए, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन। तो कोई भी कंपनी कितनी कैपिटल से ऑथराइज्ड होगी तो वो कैपिटल जो होती है वो इस एमओए के अंडर मेंशन होती है। ऑथराइज्ड का मतलब कि कंपनी की मैक्सिमम कैपिटल कितनी रहेगी, कंपनी अपने लाइफ टाइम में कितनी कैपिटल पब्लिक को इशू कर पाएगी, तो वो नॉमिनल या कंपनी की ऑथराइज कैपिटल होती है। इसको हम कंपनी की रजिस्टर्ड कैपिटल बोलते हैं क्योंकि कंपनी इसी कैपिटल्स के थ्रू रजिस्टर्ड होती है। तो ये कंपनी की मैक्सिमम कैपिटल है, कंपनी के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में मेंशन की जाती है। कंपनी की नॉमिनल कैपिटल होती है, कंपनी की रजिस्टर्ड कैपिटल होती है, ऑथराइज्ड कैपिटल। उसके बाद आती है इशूड कैपिटल। जो ऑथराइज कैपिटल है वो कंपनी की मैक्सिमम कैपिटल है जो कंपनी अपने लाइफ टाइम में इशू कर सकती है, उससे ज़्यादा नहीं कर सकती है। तो सारी की सारी कैपिटल एक बार एक बार में ही इशू नहीं की जाती है पब्लिक को। तो ऑथराइज्ड का जितना पार्ट पब्लिक को ऑफर किया जाता है सब्सक्रिप्शन के लिए, तो उस कैपिटल को हम इशूड कैपिटल बोलते हैं कि ये एक नॉमिनल वैल्यू होती है शेयर की जो हम पब्लिक को सब्सक्रिप्शन के लिए ऑफर कर रहे हैं। ठीक है, इशूड कैपिटल ऑथराइज कैपिटल से हमेशा कम होती है। अगर हमने सारे के सारे शेयर को इशू कर दिया तो जो इशूड कैपिटल है वो ऑथराइज कैपिटल के इक्वल हो जाती है, दोनों सेम हो जाती हैं क्योंकि हमने सारी की सारी कैपिटल को इशू कर दिया है। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है subscribed capital. Subscribed capital issued capital का वो पार्ट होता है जो पब्लिक ने सब्सक्राइब किया है, पब्लिक जिसको खरीदना चाहती है। इसका मतलब ये नहीं है कि सारे के सारे जो शेयर हमने पब्लिक को इशू कर रहे हैं वो सबके सब पब्लिक परचेज करेगी, सबके सब पब्लिक परचेज करने के लिए रेडी हो जाएगी। तो मीन्स क्या कि जितना जो शेयर कैपिटल, जितने नंबर ऑफ शेयर पब्लिक ने सब्सक्रिप्शन कैपिटल मतलब जो वो खरीदना चाहती हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, सब्सक्राइब्ड कैपिटल बोलते हैं। इशूड कैपिटल का वो पार्ट या तो जो पब्लिक शेयर होल्डर ने पे कर दिया है या जिसको शेयर होल्डर ने सब्सक्राइब कर लिया है तो उसको हम सब्सक्राइब्ड कैपिटल कहते हैं। इसके बाद आती हैं कॉल्ड अप कैपिटल। नॉर्मली जो शेयर होल्डर होते हैं वो शेयर की वैल्यू को कैसे पे करते हैं? इंस्टॉलमेंट्स में पे करते हैं। जैसे एप्लीकेशन है, फिर अलॉटमेंट आती है, फर्स्ट कॉल, सेकंड कॉल, ऐसे इंस्टॉलमेंट में सारा का सारा पैसा कंपनी के थ्रू कॉल किया जाता है। तो लाइक अगर एक शेयर टेन रुपी का है तो टेन रुपी में से कंपनी जितना इंस्टॉलमेंट कॉल कर चुकी है, जितनी अमाउंट की इंस्टॉलमेंट कॉल कर चुकी है, वो कंपनी के लिए कॉल्ड अप कैपिटल होती है। लाइक like, अगर कंपनी ने टेन रुपी में से अभी सिक्स रुपीज़ ही कॉल किए हैं तो कंपनी की जो कॉल्ड अप कैपिटल है वो सिक्स रुपीज़ हो जाती है। तो जो हमारा शेयर शेयर का वो वैल्यू, फेस वैल्यू का वो वो वाला पोर्शन, प्रोपोर्शन जो कंपनी कॉल कर चुकी है शेयर होल्डर से, तो उस कैपिटल को हम कॉल्ड अप कैपिटल कहते हैं। फिर आता है पेड अप कैपिटल। ये कॉल्ड अप कैपिटल का पार्ट होता है जो हमने पब्लिक को ऑफर किया था और पब्लिक ने एक्चुअल में उसको पे कर दिया है, तो वो कैपिटल पेड अप कैपिटल होती है। लाइक like, अगर टेन के शेयर में से हमने एट रुपीज़ कॉल किए हैं तो eight rupees called up capital है, और एट में से अगर पब्लिक ने सिक्स रुपीज़ पे कर दिए हैं तो six rupees paid up capital हो जाती है। तो पेड अप कैपिटल वो अमाउंट होती है जो हम equities and liabilities balance sheet के अंदर जो अमाउंट हम दिखाते हैं वो पेड अप कैपिटल होती है, ठीक है, जो एक्चुअल में हमें शेयर होल्डर से रिसीव हो चुकी हैं। तो इसमें भी ना देखो, जब हम बैलेंस शीट प्रिपेयर करते हैं तो वहाँ पर सब्सक्राइब्ड कैपिटल को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया जाता है, फुली पेड अप और नॉट फुली पेड अप। लेकिन आप जो अमाउंट शो करते हैं वो हमेशा पेड अप कैपिटल की अमाउंट को ही शो करते हैं। तो जो capital paid up paid up capital, अगर कॉल्ड अप कैपिटल का कुछ पार्ट पब्लिक ने पे नहीं किया है तो वो कॉल्स इन एरियर बन जाता है, और कॉल्स इन एरियर को हम कैपिटल में से माइनस करके दिखाते हैं बैलेंस शीट में। बैलेंस शीट में जब हम इक्विटीज़ एंड लाइबिलिटीज़ के हेड दिखाते हैं तो वहाँ पर जो not fully paid up capital होती है उसमें से जितना पोर्शन अभी शेयर होल्डर ने हमें पे नहीं किया है उसको हम कॉल्स इन एरियर की फॉर्म में मेंशन करते हैं और इसको कैपिटल में से डिडक्ट करके दिखाते हैं। लास्ट आती है रिजर्व कैपिटल। रिजर्व कैपिटल क्या होती है? ये हमारी अनकॉल्ड कैपिटल है, जिसको कंपनी ने कॉल नहीं किया है उस कैपिटल का पार्ट होता है, वो कैपिटल हो सकती है जिसको हमने फ्यूचर के लिए रिजर्व कर दिया है, और ये उसी कंडीशन में कॉल किया जाएगा जब कंपनी का वाइंड अप होगा। तो वाइंड अप से पहले इस तरह की कैपिटल को कंपनी कॉल नहीं कर सकती है। जब इस तरह की कैपिटल को रिजर्व किया जाता है तो कंपनी एक्ट के सेक्शन 99 के अकॉर्डिंगली हमें एक रिजोल्यूशन को पास करना पड़ता है कंपनी की जनरल मीटिंग में कि ये पैसा हम फ्यूचर के लिए रिजर्व कर रहे हैं, ये फेस वैल्यू का इतना जो पार्ट है वो हम सिर्फ वाइंड अप के टाइम ही कॉल करेंगे।
क्योंकि जब कंपनी का वाइंड अप होता है तो कंपनी को ज़्यादा पैसों की ज़रूरत होती है, कंपनी को अपनी लाइबिलिटीज़ को पे करना होता है, तो कंपनी क्या करती है कि उस उस सिचुएशन से, उस रिस्क से अपने आप को बचाने के लिए सारा का सारा पैसा शेयर होल्डर से अभी नहीं मंगवाती है, कुछ पोर्शन फ्यूचर के लिए रिजर्व कर दिया जाता है और वो उसी कंडीशन में कॉल किया जाता है जब कंपनी का वाइंड अप होगा, जब कंपनी का लिक्विडेशन होगा। तो रिजर्व कैपिटल के क्रिएशन का कोई भी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट हम बुक्स में नहीं करते हैं, हम बैलेंस शीट के अंदर रिजर्व कैपिटल को शो नहीं करते हैं, किसी भी तरह की जर्नल एंट्री को पास नहीं किया जाता। सिर्फ रिजर्व कैपिटल के रिगार्डिंग एक नोट दे दिया जाता है बैलेंस शीट के बाहर, अदरवाइज रिजर्व कैपिटल का कहीं कोई भी ट्रीटमेंट नहीं होता है। रिजर्व कैपिटल के बनाने से क्या फ़ायदा होगा कि फ्यूचर की जो हमारी फिनेंशियल स्ट्रेंथ होती है वो थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग हो जाती है, कि हमें अपनी लाइबिलिटीज़ को पे करने के लिए हमारे पास मनी अवेलेबल हो जाता है। इस वीडियो का जो लास्ट टॉपिक है वो है difference between reserve capital and capital reserve. Reserve capital मैंने अभी आपको बताया है, अब मैं थोड़ा सा कैपिटल रिजर्व के बारे में बताती हूँ। कैपिटल रिजर्व क्या होते हैं? देखो, कंपनी को प्रॉफिट जो होते हैं वो कई तरह के प्रॉफिट हो सकते हैं। कुछ तो होते हैं जो रिवेन्यू नेचर के होते हैं, जो उनकी रेगुलर एक्टिविटी से होते हैं, और कुछ ऐसे प्रॉफिट होते हैं जो रेगुलर एक्टिविटी का पार्ट नहीं होता है, रादर वो प्रॉफिट कभी-कभी होने वाले हैं, नॉन रैकरिंग नेचर के होते हैं। तो जो ये नॉन रैकरिंग नेचर के प्रॉफिट होते हैं ये कैपिटल नेचर के प्रॉफिट होते हैं और इनको हम कैपिटल प्रॉफिट बोलते हैं। जितने भी कैपिटल प्रॉफिट होते हैं तो उनका यूज़ हम डिविडेंड वगैरह डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए नहीं कर सकते हैं, रादर इनका जो यूज़ होता है वो कैपिटल लॉसेस को कवर करने के लिए किया जाता है। तो जो कैपिटल रिजर्व है बेसिकली वो कैपिटल प्रॉफिट में से क्रिएट किया जाता है और इसका जो यूज़ होगा वो कैपिटल लॉसेस को राइट ऑफ करने के लिए किया जाएगा। तो दोनों में क्या मेन डिफरेंस है रिजर्व कैपिटल और कैपिटल रिजर्व में? सबसे पहला तो मीनिंग क्या आता है। रिजर्व कैपिटल का मतलब क्या है? ये हमारी नॉमिनल कैपिटल का वो पोर्शन होता है, ये अनकॉल्ड शेयर कैपिटल है। ये कब कॉल किया जाएगा? जब कंपनी का वाइंड अप होगा। तो वाइंड अप से पहले हम इसको कॉल नहीं कर सकते हैं। कैपिटल रिजर्व क्या होते हैं? It is that part of reserve which is not free for for distribution of dividend, कि जिनका यूज हम डिविडेंड को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए नहीं कर सकते हैं। सेकेंड डिफरेंस का बेस क्या है? क्रिएशन। रिजर्व कैपिटल का जो क्रिएशन होता है इसको हम अनकॉल्ड कैपिटल भी कह सकते हैं, लेकिन जो कैपिटल रिजर्व होते हैं ये क्रिएट कहाँ से किए जाते हैं? आउट ऑफ कैपिटल प्रॉफिट। इनको हम कैपिटल प्रॉफिट में से क्रिएट करते हैं। निसेसिटी, रिजर्व कैपिटल को क्रिएट करना ज़रूरी नहीं होता है, लेकिन कैपिटल प्रॉफिट अगर है तो उस कंडीशन में हमें कैपिटल रिजर्व को क्रिएट करना मैंडेटरी है। रिजोल्यूशन, रिजर्व कैपिटल के लिए हमें जनरल मीटिंग के अंदर एक रिजोल्यूशन को पास करना मैंडेटरी होगा, लेकिन कैपिटल रिजर्व को क्रिएट करने के लिए हमें किसी भी तरह के रिजोल्यूशन को पास करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। रियलाइज्ड और नॉट रियलाइज्ड, जो रिजर्व कैपिटल है ये वो अमाउंट है जो अभी तक हमें रिसीव नहीं हुई है, लेकिन जो कैपिटल रिजर्व है ये वो अमाउंट होती है जो ऑलरेडी हमें रिसीव हो चुकी है। Disclosure in the balance sheet, मैंने बताया था अभी कि जो रिजर्व कैपिटल होती है इसको हम बैलेंस शीट के अंदर डिस्क्लोज नहीं करते हैं। कैपिटल रिजर्व को बैलेंस शीट के अंदर डिस्क्लोज किया जाता है इक्विटीज़ एंड लाइबिलिटीज़ में बैलेंस शीट के अंदर, और रिजर्व एंड सरप्लस के हेड में हम दिखाते हैं। Time when it can be used, reserve capital का जो यूज़ होगा वो कंपनी के वाइंड अप के टाइम होता है, लेकिन जो कैपिटल रिजर्व होते हैं इसका यूज़ तो during the life time of the company रहता है कि हम इसको कैपिटल लॉसेस को राइट ऑफ करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, हम इसको बोनस शेयर इशू करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। लास्ट है राइटिंग ऑफ कैपिटल लॉसेस। जो रिजर्व कैपिटल होती है इसका यूज़ हम कैपिटल लॉसेस को राइट ऑफ करने के लिए नहीं कर सकते हैं, लेकिन जो कैपिटल रिजर्व होते हैं इनका यूज़ हमने, हम कैपिटल लॉसेस को राइट ऑफ करने के लिए कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो में हमने क्या पढ़ा कि कंपनी क्या होती है और शेयर कैपिटल कितनी तरह की हो सकती हैं, कौन-कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होते हैं जो कंपनी के इनकॉर्पोरेशन के टाइम हमें रजिस्ट्रार के पास फाइल करने ज़रूरी होते हैं, और रिजर्व कैपिटल और कैपिटल रिजर्व का डिफरेंस क्या है। I hope आपको टॉपिक समझ में आया होगा। Thank you. देखिए मैं इसको अपलोड।